उर्दू भाशा का एक सम्रीद इतिहास है जिसमें अंग्रेजों के जमाने से लेकर आज़ाद भारत की घटनाओं का विवारन मोजुद है लखनों के गौमतिनगर में स्थित उत्तर प्रदेश उर्दू एकाडेमी का सेल देपो विशेश महारवार रखता है जहाद दूर दूर से लोग उर्दू सहित्या की मांग करते हैं होन्बिल टीवी ने इस देपो का लिया और उर्दू एकाडेमी के साचिफ शोकत आली से बाचित की जिन्होंने उर्दू भाशा और उनके कलेक्शन के बारे में महरवपुन जनकारी साजा की आम तोर पर योगी सरकार के बारे में कहा जाता है कि योगी सरकार में मुस्लिमों यानि अल्प संख्र के बारे में नहीं सोचा जाता है ना तो उनके विकास को लेकर ना उनकी सिक्षा को लेकर लेकिन ये बिल्कुल एक ध्रम है ऐसा कुछ नहीं जितना सभी वर्गों की विकास और एजुकेशन पर मुखपन्ती फोकस करते हैं, उतना मुस्लिम कम्यूटी के लिए भी फोकस किया जाता है, उनके विकास की बात हो, डेलप्मेंट की बात हो, या फिर एजुकेशन की बात हो, हम इस वक्त मौझूद हैं उतपदेश की भासा का प्रचार प्रसार हो, उसकी जानकारी लोगों तक पहुंचे की कैसे, उर्दु की भासा कैसे लोगों तक पहुंच सकती, क्या क्या खास है, और सबसे बड़ी बात देश कैसे आजाद हुआ था, उसका भी उस उर्दु की किताबों में जिक्र किया गया है कि कैसे देश आजाद हुआ था यानि कि उर्दू की भासा का प्रचार प्रसार जन्मानस तक यानि इस कम्निटी तक पहुचे इसको लेकर यहाँ पर जो सेल लीपो में हैं काफी पुरानी-पुराने कंटेंट हैं जिसमें कंटेंट भी काफी अतहासी कंटेंट और काफी बहुत सब्सक्राइब के साथ हैं हम उनसे बात करेंगे मिस्टर शौकत अलीजी से हैं सर आप जैसे किताब आप देख रहे हैं यह कैसी किताबे हैं हमारे दर्सकों को बताईए और यहां क्या खास है तीकि उत्तर परदेश उदू अकैडमी का अपना प्रकाशन विंग है और जो क किताबों को प्रकाशित करने का काम करता है और बहुत सारी किताबे यहां सेल डिवो के माद्धम से जो हैं सेल की जाती हैं जैसा कि आपने जिकर किया कि आजादी तहरीक आजादी से मुतालिक कंटेंड जो है यहां के पुस्तकों में मौझूद है कौन सी वो बुक से जैसे को जो है उसमें अपना युगदान दिया इस किताब में उसका पूरा जिक्र है या शायरी के जरीए भी बताया गया है कि कैसे देश आजाद हुआ था जी बिल्कुल जो है शोरा ने तो हिस्सा लिया और अपनी बात जो है उस वक्ती हुकूमत के सामने जो भी जो बाते कहना ही वो शायरी के जरीए कही गई तो पीछे कुछ और भी किताबे हैं वो दिखा रहे थे इन किताबे में क्या है काफी कुछ अट्रिक्टू टाइप के लगरी काफी बहुत पुराना इसमें स्टोर है कलक्सन है मौलाना अबुलकलामाजाद का जो योगदान रहा अजादी म वो तो आप जानते ही हैं और उन्होंने दो अख़बार निकाले अलहिलार और अलमलाक यह उसका पूरा संकलन जो है उत्तर प्रदिशुद्वकार में मौझूद है यह अलहिलाल है जो भी उसके प्रतियां थी वो इसमें जो है अच्छा यह आप यहां पर कितने साल पुरा अंग्रेजों का शासनकाल था वो डिक्शनरी भी प्रकाशित की हैं उसमें सहीयोग जो मिला है में नेशनल कॉंसिल फॉर प्रमोशन ऑफ उद्दू लैंग्वज निव डैली उनके सहीयोग से प्रकाशित की गई है अभी आप अब्लकलाम जी का भी जिक्र कर रहते हैं वो संकलन उसका जो है यहां से प्रकाशित हुआ है जिसके काफी डिमांड रहती है अब आप खह रहेते कि अंग्रेजों के जमाने का भी साहित और डिसनरी है कुछ क्या खास रहा था उस समय आप अभी आपने बात की थी अंग्रेजों के जमाने में तो हिंदुस्तानी उनसे लड़े और जिस तरह से लड़े जैसे लड़े वो सारी चीज़ए जो है यहां की पुस्तकों में आपको मिलेंगी और जैसे के अब लाकला मजास सहाब का मैंने जिक्र किया तो अलहलान बलाग जिस पर पाबनियां भी लगी जिनको रोका भी गया तो सब तहरीक जो है अज पर क्लास के जो एजू के सब्सक्राइब कराता है तो क्या उन इन किताबों की डिमांड वहां के भी स्टुडेंट होती है मदर्से के भी स्टुडेंट करते हैं या कहा कहा इन किताबों की रीच है ये उत्तर प्रदिश उद्दु अकादमे की जो ये किताबे हैं ये तो इनिवरस्टीज में भी पढ़ाई जाती है और हमें तो याद आता है जब मैं खुद एक तालिम इल्म था तब दरजा छे, साथ, आट और नौधस हाई स्कूल वगारा और इंटरमीडियेट में भी किताबे जो हैं चलती है निसाम में शामिल है और उर्दू आईएस स्टेडी सेंटर है, वहाँ मेरे ख्याल से आईएस स्टेडी सेंटर में पढ़ाने के लिए तो कंटेंट उर्दू में नहीं है लिकिन यह कि अखबारात और रिसालों के जरीए यहां से फायदा उठाते हैं वहां के स्टूडेंट्स जैसे आम तरुपर जो हिंदी की किताबे होती हैं इंगलिज की किताबे होती हैं उसमें तालीम के साथ तर्वियत भी सिखाई जाती है क्या इस उर्दू की लेंग्विज में भी ऐसा कुछ है उत्तर प्रदेश उद्धू अकाडमी परिसर में यहां पर उर्दू सिखाने का काम तो किया जाता है यहां हमारा कोचिंग सेंटर चलता है किताबत स्कूल भी यहां चलता है जिसमें के कैलिग्राफी सिखाई जाती है तो तर्वियत इसी तरह से दी जा रही है शौकर जी आखरी सवाल मेरा यह है कि यहां बहुत अच्छा कलेक्शन है अंग्रेजों की जमाने का भी कलेक्शन है आपने जिकर किया क्या-क्या खास है और क्या कितनी डिमांड है लेकिन मुझे लगता है थोड़ी सी कमी यह है कि लोगों में आवर्नेस नहीं है क्योंकि यहां पर जिस तरह से लोगों की लोगों यहां पर जिस तरह से कलेक्शन है बुक का लोगों के बारे में आवर्नेस नहीं है लोग इस बारे में जाने यानि सेल डीपो के बारे में लोग जाने इसके लिए कोई खास प्लानिंग है ताकि आपका फोकस है या सरकार का फोकस है कि उर्दू का प्रिचार प्रिसार ज़्यादे से ज़्यादा हो लोग उर्दू के बारे में जाने, उर्दू लेखकों के बारे में जाने, उर्दू शायरों के बारे में जाने और क्या इतिहास रहा है देशी आजादी का वो उर्दू भासा के माध्यम से जाने लेकिन कहीं न कहीं awareness की कमी है, जागरुकता नहीं है, इस कमी को कैसे दूर कर रहा है? जागरुकता से शायद आप यह कहना चाहरा है कि हमारे जो पुस्तकों का प्रकाशन है, उसके बारे में लोगों को जानकारी नहीं है, इसके लिए देखिए हम समाचार पत्रों में ग्यापन तो अपने कलेक्शन के बारे में देती ही हैं, और इदर इस बात पर भी विचार च जहां तक मुझे मालमात है, जो उर्दू लेंग्वेज है, ये सिर्फ एक खास समधाय नहीं करता, कुछ समधाय हैं, यानि हिंदू समधाय के भी बहुत स्कॉलर हैं जो उर्दू पढ़ते हैं, क्या ऐसा आपकी जानकारी में? ने, देखिए, उर्दू तो हम सभी की है, ये कहना कि हिंदू समधाय के लोग या मुस्लिम समधाय के लोग, उर्दू हमारी है, हिंदूस्तान की है, हमारी अपनी है, हम सब की है, आपकी है, हमारी है, इन लोगों की है, सब की है क्योंकि मुजए जानकारी हुई कि क्योंकि और भी लोग हैं तो इसकॉलर हैं पढ़े लिखें उर्दू में उनका खासा इंटरेस्ट है यकीन है और होना चाहिए और उर्दू नहीं बल्कि सभी जमाने हमारी है और हमारे माधम से लोगों से क्या अपील करना चाहेंगे उर्दू लैंग्विज के बारे में देखे उर्दू तो महबबत की जबान है उर्दू वो जबान है जिसने हिम्दूस्तान को जोड़ा है उर्दू में वो ताकत है जो के हमारी राष्ट्रिय एक्ता को फरोग दे सकती है लेहाजा पैगाम बस इतना ही है कि सभी भाशाएं साथ-साथ चले बेहनों की तरह भाईयों की तरह और सभी भाशाओं का विकास हो और उसमें उर्दू भी शामिल है और उसकी तरक्शी हो सभी जो भासा है चाहे हिंदी हो या उर्दू हो वो आपस में भाई बहन है जिससरा सभी भासा का प्रचार प्रिसार हो रहा है सभी भासा का हो रहा है उसी तरह उर्दू भासा का भी प्रचार प्रिसार हो ऐसा इनका कहना है अनिल साहिनी के साथ अनुप चौधरी फॉर्मिल टीवी लखनाओ